हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टेर यूट्यूब चैनल फोन फिक्स हैजराबाद जैसे के फ्रेंट्स मेरा नाम है फिरोज और मैं आपके लिए हर बार कुछ नहीं कुछ एक नया सोलूशन लेकर आता हूँ ऐसे ही फ्रेंट्स आज हम बात करने वाले हैं एक टॉपिक पर उससे पहले मैं अगर बता दूँ आपको अगर अभी तक आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं यहां पर आप देखेंगे तो इस तरह के काफी सारे सलूशन के आपको वीडियोस मिलते रहेंगे मीपी टेस्टर के बारे में हो गया या अभी नया अपडेट आया था बौर्नियो का या फिर आपको इव्मसी चेंज प्रोसेश सीखना है system destroy हो गया है, student कैसे काम कर रही है student सारे live काम करते हो इनके आप live videos देख सकते हैं हर रोज का यहाँ पे आपको videos आपको देखने को मिलेंगे इसके अलाव friends अगर बात करें आप हमारा यह phone fix HYD का facebook page है यहाँ पे आप देख सकते हैं सारे students फिछले बैच के बता दूं, यह सारे के सारे students के ही post होते हैं यहाँ पे अगर आप देखेंगे, यह देख सकते हैं सारा students के नाम होते होनी के post यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे यह देख सकते हैं, जितने भी यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ पे student का नाम होगा वो साती में यहाँ पे ग्रुप होता है उनका कौन से ग्रुप के बच्चे हैं तो इस तरह का अगर आपको काम करना है तो आप जोइन कर सकते हैं फोन फिक हैदराबाद इसके अलावा यहां से आप काफी सारे solutions ले सकते हैं यह देख सकते हैं फोन फिक हैदराबाद के ही आपको देखने मिल जाएंगे तो आपको वो इंडिया में फोनफिक हैदराबाद के ही आपको देखने मिल दाएंगी ये स्टुडेंट्स के फोडू से जैसा आप देख सकते हैं तो हमारे इस पेज को फालो कर सकते हैं और नेक्स बैज जो हमारा डिसमबर से चल रहा है भी डिसमबर 27 से नेक्स बैज है तो उसमें अगर आपको आना है तो आप आ सकते हैं बाखी जोईन कर लीजिए पोनफिक हैदराबाद के फेस्बूक और यूट्यूब चैनल को तो चलिए फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ यह देख सकते हैं मेरे पास एक MI का मॉडल है Redmi Note 4 और हलाके यह जो मैं आज बता रहा हूँ आपको fingerprint के बारे में बता रहा हूँ कि जो fingerprint पर क्या-क्या supply होती है कितने उसमें prints होते हैं, कितने उसमें पिने होती है तो यहाँ पर friends अगर आप देखेंगे यह हमारा PCB का layout होता है जैसे आप देख सकते हैं यह layout होता है तो इसमें इसको B side बोलते हैं और अगर आप CPU और EMC के side अगर देखेंगे तो इसको A side बोलते हैं तो आपका इस पे fingerprint अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं fingerprint का sensor है तो यहाँ पे मैं आपको zoom करके बताना चाहूंगा यह देख सकते हैं display connector के just बाजू में आपको मिलेगा यहाँ पे fingerprint का sensor और यहाँ पे मिल जाएगी power key का connector जो connectors जितने भी होते friends जे से start होते हैं और Samsung वगारा में H से start होते हैं यहाँ पे J1900 यहाँ पे मैं इसको double click करके select कर लिया हूँ जैसे कि यहाँ पे ऊपर भी आप देख सकते हैं तो यहाँ पे आना है यहाँ पे paste कर देंगे तो यहाँ पे अगर आप search करेंगे तो यह देख सक सकते हैं इसमें तो इसमें 10 पिन का जो है इसमें fingerprint की connector है अगर मैं बात करूं यहाँ पे देख सकते हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नौ, दस, टोटल 10 पिन इसमें दिये गए हैं अलग-अलग काफी सारे models में मैंने देखा 10 पिन का connector आता है लेकिन कुछ latest models है जिसमें और भी ज्यादा आपको 12 से 15 पिन का भी आपको fingerprint connector देखने मिल जाएगा यह जो fingerprint connector होता है आपको PCB में किसी भी side में हो सकता है तो यहाँ पे आप जब देखेंगे तो यहाँ पे 10 पिन का connector इसमें क्या-क्या supply आती है कहां से आती है तो इसको हम देखेंगे तो सबसे पहले अगर यहाँ पर आप देखोगे तो एक VIO supply है जिसको हम voltage input output कहते हैं तो यहाँ पर आप चे supply से output होती है तो यहाँ पर हम देखेंगे यह वी आई वक supply और दूसरी जो voltage की लाइन चाहिए इसको यहाँ पर आप देख सकते हैं इसको हम बोलते हैं VDD analog voltage drain drain यहाँ पर आपको देखने मिलेगा 2.8V से लेके 3.3V यहाँ पर 3.3 लिखा है लेकिन कई सारे models में अगर आप चेक करोगे तो यहाँ पर 2.8V से 3.3V तक मिल जाएगा तो इसको हम VDD supply बोलते हैं voltage drain drain या फिर VREZ कहीं पर लिखा होगा voltage regulated supply यह भी जो आती है फ्रेंड वहाँ से आती है यह तो हो गई फ्रेंड्स voltage की line इसके अलावा इसको चाहिए signal lines जो के command lines होती है या कोई protocol यूज किया जाता है जैसे किसी भी IC को या किसी भी connector को यूज करने के लिए किसी ना किसी enable signal का यूज किया जाता है या कोई I2C supply का यूज किया जाता है या फिर इस बिलकुल latest protocol है जो कि आपको touch connector में देखने को मिल जाएगा fingerprint में आपको देखने को मिल जाएगा sensors में आपको देखने को मिल जाएगा तो यहाँ पे friends अब जैसे positive voltage हमने दे दिया था साथ ही में इसको चाहिए ground यह देख सकते हैं तीन number penis का ground है और चार number भी इसका ground है मतलब यह दोनों opinions को ground के लिए दिये गए जैसे दोनों voltage यहाँ पे आए उसी तरह से दो ground यहाँ पे इसको मिल गए इसके अलावा friends यहाँ पे INT और reset supply चाहिए INT जो होती है हमारी interrupted supply और reset जो supply होती है वो RST की supply यह दोनों ही supply आपके CPU से आती है तो यहाँ पे friends मैं एक CPU यहाँ पे बना लेता हूँ तो यहाँ पे एक CPU बना लेते है इसको CPU के लिए मैं ले लेता हूँ यहाँ पे एक yellow color की line यह देख सकते है तो यहाँ पे हमने CPU बना लिया है तो अब इसमें friends जो INT की supply होती है हमारी यहाँ से 5 नंबर से अगर आप चेक क मिल जाएगा देखने को तो INT supply के बीच में parallel में कुछ डायोड लगे होते हैं या फिर एक capacitor भी मिल सकता है इसमें हमने देखा तो डायोड लगके है तो चलिए इसके अलवा एक reset supply चाहिए यह तो हो गई थी हमारी INT supply यहाँ पे आप देख सकते हैं RST की एक supply तो यह भी 6 1.8 voltage देखने को मिल जाएगा दोनों जगा पर आपको 1.8 का voltage मिल जाएगा और reset की supply बहुत जरूरी होती है आपने देखा होगा टच के connector में भी reset supply आती है डिस्पले में भी आपने देखा होगा और fingerprint में भी आपको reset का supply देखने को मिल जाएगा इसके अलावा फ्रेंड्स ज है हमारी CPU से ही connected होती है तो यह master में इन होती है supply और यह वाली जो supply हमारी master out और slave in यह SPI protocol है SPI protocol में आपको चार लाइन देखने को मिल जाएगे मोसी, मीसो और chip select और एक clock की supply यहाँ पे जो chip select होता है इसमें यहाँ से CPU से जो है chip select होगा इसका तो यहाँ से chip select के लिए यहाँ से एक line आएगी देख सकते हैं यह fingerprint को जिससे communicate करना है उसके साथ जुड़ा होता है और एक supply आती है इसमें clock की supply तो clock की supply भी यहाँ बना लेते ह clock की supply यह देख सकते हैं इस तरह से clock की supply यहाँ पे दस नमबर जो इसकी pin है यह हमारी CLK line है और यह हमारी chip select यहाँ इसे कहते हैं तो टोटल दस pin का connector है यह fingerprint का और इसमें अगर आप देखेंगे तो यह 10 pin का connector है अगर आपके पास कोई fingerprint का problem आता है यह सारी चीज़ चेक कर लीजिए बहुत आसानी से आप रिपेर कर लेंगे तो इसमें यहाँ पे अगर आप देखेंगे यह components जो लगे होते हैं इसमें parallel में कुछ components मिलेंगे जैसे अगर मैं बता हूँ यहाँ पे पुड सा IC लगके जिसमें चार डायोड लगके हैं और यह आएंटी और रिसेट सप्लाई के बीच में parallel में component लगके हैं यहाँ पे अगर देखेंगे तो हर दो लाइन के बीच में एक parallel component एक छोटा सा IC है जिसको electro strategic discharge छोटी सी एक IC होती है ESD IC जिसमें चार डायोड लगे होते हैं औ और यहाँ पे मुसो मिसो लाइन में भी दो ESD IC का इस्तेमाल किया गया है यहाँ पे आप देख सकते हैं कोई भी नाम आपको दिख नहीं रहा है बट इसमें यह नीचे की reset लाइन है और यह चार लाइन हमारे SPI protocol master out slave in master in slave out chip select SS और एक लाइन हमारी clock की लाइन यह चारो fingerprint connector है तो यह मैंने Redmi Note 4 में बताया ऐसे ही एक Vivo का V23 एक latest model इसमें भी अगर हम देखेंगे तो fingerprint के लिए जो connector use किया गया है इस तरह का बड़ा सा connector जिसमें charging और speaker की supply नीचे जो ringer आपका बसता है उसकी भी supply आती है यहाँ पे तो यह देख सकते हैं यह battery का connector हो गया और यह हमा SPI protocol और एक INT और एक reset वही lines connected है यहाँ पर देख सकते हैं reset और INT और यह चार लाइन जो हमारे SPI protocol जो कि सीधा CPU से connected है इसके बाद यही अगर lines हम देखेंगे 6 line हमारे सीधा जाकर के connector पर connect होते हैं यह देख सकते हैं यहाँ पर और इस वाले diagram में इसने voltages नहीं बताएं तो हम diagram क थो भी देख सकते हैं तो यह आपका fingerprint का connector तो यह एक latest model है basically हमको इस तरह का fingerprint का connector मिलता था अभी तक का लेकिन कुछ नए models में fingerprint का connector कहीं पर भी हो सकता है जैसा touch का supply भी कहीं भी हो सकता है वैसे ही fingerprint का भी जो supply है कहीं पर भी आ सकता है तो दोस्तों यह एक छोटा सा update मैंने ब SPI protocol हो गई और यह दो हमारी reset और INT की लाइने हैं तो दोस्तों यह एक छोटा सा update phone fix हिदराबाद की टीम की तरफ से अच्छे से live practically सीखना है आप December बैज चल रहा है booking 27 December का उसमें आ सकते हैं वीडियो अच्छा लगा जरू लाइक करें शेर करें नीचे अपना प्यारा सा कमे क्या है कितना प्राइज है इसको लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए तो नेक्स्ट वीडियो जरूर देखें थैंक्यू वेरी मच